कुछ ही दिन पहले शारुक खान को वाई प्लस केटेग्री की सुरक्षा मिली थी जिसकी वजह से हम सब वाकिफ हैं पॉलिवड और उसके सितारों की लाइफ अक्सर बहुत चमचमाती हुई नजर आती है मगर कई ऐसे सिलेबरिटीज भी हैं जिने अपने फेमस होने की कीमत अंडर वर्ल्ड से धमकी पाकर चुकानी पड़ी है अपनी फेम और सक्सेस की वजह से कई बार इन स्टार्स को अंडर वर्ल्ड डॉन्स की धमकी का साम ना करना पड़ा है इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है सिंगर अरिजीत सिंग का अरिजीत की मैनेजर को एक कॉल आता है जिसमें एक शक्स ने अरिजीत से पाँच करोड की मांग की क्या फिर दो शोफरी में करने को कहा एक कॉल था बहुत ही मशूर डॉन रवी पुजारी का ये पहली बार नहीं था कि रवी पुजारी ने किसी सिलेबरिटी को धम की दी हो दरसल 2014 में नौस वाडिया जो कि प्रीती जंटा के एक्स बॉइटरंट थे उन्हें भी पुजारी ने फोन किया था और प्रीती को परिशान ना करने की बात कही क्योंकि प्रीती उसकी फेवरेट एक्ट्रिस है फिर बारी आई महेश भट की दरसल रवी पुजारी को किसी सिलेबरिटी की ही तरह लाइम राइट में रहना पसंद था मुंबई में कोई भी क्राइम होता तो रवी पुजारी सबसे पहले उसके जम्मेदारी लेता 2014 में ही एक दिन रवी पुजारी ने अपना एक आदमी महेश भट के ओफिस भेजा उसके पास लोड़ेट गन थी दरसल उसके पीछे रवी ने रीजन दिया कि उसे पता लगा है कि महेश भट ISI के साथ मिलकर काम कर रही है मगर उस वक भट इंडिया में नहीं थे तो उनकी जान बच गई ये पहली बार नहीं था कि भट फामली को अंडर वर्ड से धंकी मिली हो इससे पहले भी 2007 में पुजा भट के फिल्म धोखा रिलीज होने के बाद पुजारी से उन्हें धंकी मिले थी फिर 2015 में एक सीनियर वकील हरीश सालवे को थ्रेट्स मिले जो के इस केस में स्पेशल इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे पुजारी के इस घेरे में किंग खान भी आए दरसल वो उनकी फिल्म हैपी न्यूयर के ओवर सीज राइट्स चाहता था जिसके लिए उसे मना कर दिया गया उसके बाद फिल्म के प्रड्यूसर्स मुरानी भाईयों पर अटाक किया गया मगर गोली पार्किंग में लगने की वजह से वो बच गया आक्टर्स के अलावा सिंगर सोनो निगम को छोटा शकील नाम के डॉन से धमकी मिल चुकी है चोटा शकील दाउद इबराहिम गैंग का सदस्य है और उसने सोनो निगम को धमकी दी कि वो अपने वर्ल्ड टूर मारश करने वाली कमपनी से डील रद करके उसकी पसंद की कमपनी में डील करे जिसके बाबत उसने सिंगर को कई धमकी भरे मेसेज और कॉल किये फिलहाल रवी पुजारी महराश्ट्र की एक जील में बंध है और छूटा शकील फिलहाल पाकिस्तान में रह रहा है